Hello guys, welcome to my channel madhavncertclas. तो गाइज आज हम लोग बात करने वाले हैं जितने VVI objective question chapter wise थे उसका जो आज हम लोग दे रहे हैं वो लास्ट चैप्टर है वीवीआई, जिससे अधिकांश क्वेश्चन पूछा जाता है जिस चैप्टर से, उस चैप्टर का आज लास्ट दिन है, यानी अंतिम है। यानी आज हम लोग 10 पार्ट देख रहे हैं संचार व्यवस्था communication system का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख रहे हैं, जिसमें 10 काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो काफ़ी बार पूछा गया है एग्जाम में। दोस्तों अगर नब्बे परसेंट, नब्बे प्लस अंक अगर लाना चाहते हैं तो आप जरूर देखें वीडियो के एंड तक, पूरा वीडियो जरूर देखें, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है और सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन का। यूएचएफ परिसीमा की आवृत्ति सामान्य संचारित होती है, तो कहाँ संचारित होती है? संचारित होती है तो राइट आंसर इसका हो जाएगा डी, अंतरिक्ष में होती है संचारित। साथियों यूएचएफ का मतलब, मतलब होता है अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी, इसका हिंदी होता है परा उच्च आवृत्ति। इसका जो हिंदी होता है वो होता है परा उच्च आवृत्ति होता है। यूएचएफ का जो होता है परा उच्च आवृत्ति, इसका हिंदी हो जाता है आपका, आपका हिंदी इसका क्या हो जाता है, परा उच्च आवृत्ति हो जाता है, इसका हिंदी हो जाता है। और इसका फुल फॉर्म होता है ultra, ultra high, high frequency, high frequency. इसका फुल फॉर्म होता है अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी, यानी परा उच्च आवृत्ति, परा उच्च आवृत्ति होता है जो अंतरिक्ष तरंगों के द्वारा संचारित होता है। अब हम लोग दो नंबर क्वेश्चन बात करते हैं, प्रकाशीय तंतु के लिए क्रांतिक कोण का मान है लगभग। तो साथियों प्रकाशीय तंतु यानी ऑप्टिकल फाइबर, इसका जो होता है हिंदी होता है, इंग्लिश नेम होता है ऑप्टिकल फाइबर। कभी-कभी पूछ देगा ऑप्टिकल फाइबर का के लिए क्रांति कोण का मान कितना होता है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा 77। और प्रकाशीय तंतु का दूसरा नाम है, इंग्लिश नाम है ऑप्टिकल फाइबर, ऑप्टिकल फाइबर इसका इंग्लिश नेम है। कभी-कभी ये इंग्लिश नेम भी पूछ दिया जाता है कि ऑप्टिकल फाइबर के लिए क्रांति कोण का मान कितना है, तो वो लगभग 77 डिग्री होता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं दो तीन नंबर क्वेश्चन बात कर लेते हैं, जो युक्ति मॉडलन तथा विमॉडलन दोनों कार्य करती है क्या कहलाती है, तो वो मॉडम कहलाती है। यानी राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अब हम बात करने वाले हैं चार क्वेश्चन, भू स्थिर उपग्रह की ऊंचाई पृथ्वी तल से लगभग कितनी है, तो एक्यूरेट जो मान है 35,930 किलोमीटर है, जिसको कभी-कभी ऑप्शन में आपको 36,000 भी रह सकता है, केवल 36,000 ही दे सकता है किलोमीटर, तो ध्यान रखिएगा बिल्कुल इंपॉर्टेंट है।
तो अब हम बात कर लेते हैं साथियों पाँच नंबर क्वेश्चन, माइक्रोफोन द्वारा होता है, जो हम लोग जिसको एयरफोन बोलते हैं वो जो लगाते हैं माइक्रोफोन, वो क्या करता है? तो ध्वनि दाब यानी ध्वनि को क्या करता है, विद्युत वोल्टता या धारा में परिवर्तित कर देता है, यानी राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। साथियों आज के वीडियो में हम लोग 30 objective question इस चैप्टर का देखने वाले हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से इस बार के लिए। तो अब हम लोग छः नंबर क्वेश्चन बात कर लेते हैं, मॉडुलन वह युक्ति है जिससे क्या होती है, तो जिससे क्या होती है, इसका जो छः नंबर का जो है राइट आंसर वो हो जाएगा आपका एक रेडियो वाहक आवृत्ति पर जानकारी को अंकित करता है यानी ग्रहण करता है, यानी हो गया राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा छः नंबर का। अब हम लोग बात करते हैं सात नंबर, रेडियो तरंग का वेग होता है। तो साथियों तरंग जो है कहाँ संचारित होते हैं, तो वो वायु में होते हैं यानी निर्वात में होते हैं, और निर्वात का क्या होता है वेग, तो तीन गुने दस का पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है, यानी राइट आंसर यही हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा इसका सात नंबर का राइट आंसर। रेडियो तरंग का वेग होता है तो जो निर्वात में होता है वही हो जाता है तीन गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड। अब हम लोग बात करते हैं आठ नंबर क्वेश्चन, आयाम मॉडलित में वाहक तरंग वाहक वाहक तरंग होते हैं यानी क्या होते हैं, तो आठ नंबर का जो है राइट आंसर वो हो जाएगा वाहक तरंग का आयाम है मॉडलित वोल्टेज के अनुसार बदलती रहती है, यानी राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब हम लोग बात करते हैं नौ नंबर क्वेश्चन, आयाम मॉडलित तरंग में सूचना निहित होता है, किस रूप में सूचना को निहित किया जाता है, तो वो जो है केवल पार्श्व बैंडों में ही निहित होता है, यानी राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा पार्श्व बैंडों में। अब हम लोग बात करते हैं दस नंबर क्वेश्चन, संचार संचार तंत्र का भाग नहीं है, कौन है इस ऑप्शन में जो संचार संचार तंत्र का भाग नहीं है, तो वो हो जाएगा एनर्जी, यानी राइट आंसर हो जाएगा डी, ऊर्जा जो है संचार तंत्र का भाग नहीं है। अब हम लोग बात करते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन, एनालॉग संचार तंत्र का उदाहरण नहीं है, एनालॉग संचार तंत्र का उदाहरण नहीं है, तो कौन है जो उदाहरण नहीं है, तो ग्यारह नंबर का जो है राइट आंसर वो क्या हो जाएगा, फैक्स हो जाएगा, फैक्स हो जाएगा, यानी राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, फैक्सीमाइल, फैक्सीमाइल टेलर होता है। इसका फुल फॉर्म भी हम आगे देखने वाले हैं। अब हम लोग बात करते हैं बारह नंबर क्वेश्चन, आयाम मॉडलित का मॉडलन का दोष नहीं है, कौन है जो आयाम मॉडलन का दोष नहीं है, तो बारह नंबर का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा निर्गल सिग्नल चैनल का अधिक चौड़ाई, राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, निर्गल सिग्नल चैनल के अधिक चौड़ाई जो होता है वो है आयाम मॉडलन का दोष होता है, नहीं होता है दोष। अब हम लोग बात करते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन, आयन मंडल का व्यवहार रेडियो तरंगे हेतु होते हैं, किसमें होते हैं, तो विरल माध्यम में होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तेरह का ए हो जाएगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं चौदह नंबर क्वेश्चन, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस बार के लिए। तो चौदह नंबर क्वेश्चन कर रहा है, प्रकाशीय संचार में प्रयुक्त तंतुओं की क्रोड का अपवर्तनांक उसके घेरने वाले, जो घेरने वाले होते हैं, जैसे जो क्लेडिंग होते हैं, उसके अपवर्तनांक से अधिक होते हैं। यानी कितने होते हैं? अधिक होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। साथियों, क्रोड का जो अपवर्तनांक होते हैं, क्लेडिंग जो होता है अपवर्तनांक एक घेरे रहता है बाहर से क्लेडिंग, उसके अपवर्तनांक से अधिक होता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन, प्रकाशीय संचरण में प्रकाश स्रोत के रूप में प्रयुक्त होता है, क्या प्रयुक्त, किस रूप में प्रयुक्त होता है? तो पंद्रह नंबर का जो है राइट आंसर लेसर डायोड में, यानी राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं छः नंबर, सोलह नंबर क्वेश्चन का, प्रकाशीय तंतु के अंकित द्वारक का सही सूत्र, सही सूत्र एन प्रकाशिक तंतु की क्रोड तथा एन टू क्लेडिंग का अपवर्तनांक है। यानी साथियों प्रकाशीय तंतु से जुड़े क्वेश्चन है ये, तो इसका जो संबंध है सूत्र होता है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, एन ए बराबर रूट अंडर पहले अपवर्तनांक का स्क्वायर और दूसरे अपवर्तनांक का स्क्वायर हो जाएगा राइट आंसर इसका। अब हम लोग सत्रह नंबर बात करते हैं, डिजिटल संकेतों में संभव है। तो साथियों डिजिटल संकेत में जो संभव है वो जीरो तथा एक मान है जो संभव है। सत्रह नंबर का जो है राइट आंसर वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, जीरो से एक तक राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ये कंप्यूटर में होता है ये सब। अब हम लोग बात करते हैं अट्ठारह नंबर क्वेश्चन, वाहक तरंगों पर किसी सूचना के अध्यारोपण की प्रक्रिया को कहते हैं, क्या कहते हैं अध्यारोपण की प्रक्रिया को? तो इस प्रक्रिया को मॉडुलन कहते हैं। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अट्ठारह का। अब हम लोग बात कर लेते हैं उन्नीस का, आयाम मॉडुलन में वाही तरंग में परिवर्तन संकेत को तात्क्षणिक मान के साथ परिवर्तित होता है। तो किसका होता है परिवर्तित? तुरंत, तात्क्षणिक मान का मतलब होता है तुरंत जो परिवर्तन होता है। तो उन्नीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा आयाम में, आयाम में होता है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर उन्नीस का ऑप्शन ए हो जाएगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं बीस नंबर क्वेश्चन, आयाम मॉड्यूलेशन में मॉड्यूलेशन सूचकांक कितना होता है? तो ये जो होता है मॉड्यूलेशन सूचकांक होता है, ऊपर हम लोग देखे थे जीरो से एक होता है और इसमें ऑप्शन नंबर सी है, वैसा जीरो और एक के बीच होता है, यानी राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब हम लोग बात कर लेते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन, जिस मॉडुलन में वाही तरंग की आवृत्ति को मॉडुलन किए जाने वाले संकेत के तात्क्षणिक मान के साथ परिवर्तित कराया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इक्कीस नंबर क्वेश्चन, तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको आवृत्ति कहते हैं। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, उसे आवृत्ति कहते हैं। अब हम लोग बात करते हैं बाईस नंबर क्वेश्चन, मॉडुलन के विपरीत प्रतिक्रिया को क्या कहते हैं? मॉडुलन के विपरीत प्रतिक्रिया को कहते हैं बी मॉडुलन कहते हैं। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन मॉडर्न या बी मॉडर्न, इस दोनों में से एक न एक क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं तेईस नंबर क्वेश्चन का। लंबी दूरी तक रेडियो प्रसारण के लिए निम्नलिखित में मुख्यतः किसका उपयोग किया जाता है? तो किसका उपयोग किया जाता है लंबी दूरी के लिए? तो तेईस नंबर का जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका आयतन मंडलीय तरंगों का। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब हम लोग बात करते हैं चौबीस नंबर क्वेश्चन, पृथ्वी के किसी स्थान पर एक टीवी प्रेषण टावर की ऊंचाई 245 मीटर है, जितनी अधिकतम दूरी तक इस टावर की प्रसारण पहुंचेगा वह है, यानी कितनी दूरी तक, तो छप्पन किलोमीटर पहुंचेंगे। इसको आप सॉल्व कर सकते हैं, इसका संबंध आता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं छब्बीस पच्चीस नंबर क्वेश्चन बात कर लेते हैं। साथियों ऊपर क्वेश्चन है उसका मान सहित पूछा जाता है, इसी प्रकार से क्वेश्चन, टेंशन नहीं लेना है। पच्चीस नंबर है, टीवी प्रसारण के लिए जिस आवृत्ति परास का उपयोग होता है वह कितना है? तो टीवी परास के लिए जो आवृत्ति परास जो होता है वो 30 मेगा हर्ज से 300 मेगा हर्ज होता है, यानी राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर। साथियों यहाँ पर तीन हजार भी रह सकता है कभी कभी। अब इसका जो होता है तरंग दैर्ध्य, ये आवृत्ति का परास और तरंग दैर्ध्य का परास जो होता है आपका एक मेगा हर्ज से होता है, एक मीटर से होता है आपको 100 मिलीमीटर होता है, मिमी में होता है एम एम, यानी इसका तरंग दैर्ध्य पूछेगा तो एक मीटर से हो जाएगा आपका 100 एम एम, यानी 100 मिलीमीटर हो जाता है इसका आवृत्ति परास का अगर तरंग दैर्ध्य पूछे तो। अब हम लोग बात करते हैं छब्बीस नंबर, आयन मंडल के लिए क्रांतिक कोण आवृत्ति होता है, एफ ई कितना होता है, तो नाइन एन स्क्वायर मैक्सिमम, यानी मैक्सिमम मतलब अधिकतम। अब हम लोग बात करते हैं प्रकाशीय तंतु का सिद्धांत है, किस सिद्धांत पर कार्य करता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो प्रकाशीय तंतु का जो सिद्धांत है वो पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर कार्य करता है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। अब हम लोग बात करते हैं अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, स्काई वेब संचार आधारित है, किस पर आधारित है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अट्ठाईस नंबर का वो हो जाएगा आपका आयन मंडल द्वारा परावर्तन पर, यानी राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। साथियों स्काई वेब का हिंदी होता है आकाशीय संचार, आकाशीय किरण होता है, वेब का मतलब होता है किरण, तरंग, तो इसका आकाशीय तरंग कहाँ संचारित होता है, आयन मंडल द्वारा परावर्तन पर। अब उन्नीस उनतीस नंबर बात करते हैं, रेडियो तरंगों का परावर्तन होता है तो आयनोस्फीयर में होता है। राइट आंसर हो जाएगा, आयन का ही इंग्लिश होता है आयनोस्फीयर। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा उनतीस नंबर का। अब हम लोग बात कर लेते हैं तीस नंबर और अंतिम क्वेश्चन है, तो वो क्वेश्चन है फैक्स का अर्थ क्या होता है? तो साथियों फैक्स का अर्थ होता है फैक्सीमाइल टेलीग्राफी। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, फैक्स एफ ए एक्स, इसका राइट हिंदी, इसका फुल फॉर्म हो जाता है आपका फैक्सीमाइल, फैक्सीमाइल टेलीग्राफी, फैक्सीमाइल टेलीग्राफी हो जाता है। इसका राइट आंसर हो जाता है फैक्सीमाइल टेलीग्राफी हो जाता है इसका राइट नंबर। तो दोस्तों हम आशा करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है। तो दोस्तों अगर आपको अच्छा लगे वीडियो तो लाइक ज़रूर करिएगा, आपकी लाइक से हमारे मनोबलिटी बढ़ते हैं, मनोबल, जिससे हम अच्छे अच्छे वीडियो देने की कोशिश करते हैं। तो आशा करते हैं कि वीडियो पसंद आया होगा, तो लाइक जरूर करिए और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए अगर पहली बार हैं तो, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। तो मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।